तो फ्रेंड, अगर आप अपने IDFC first bank account का डुप्लीकेट स्टेटमेंट या फिर अपनी भाषा में कहें ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट अगर आप अपनी मेल आईडी पर फाइंड आउट करना चाहते हो या फिर आप उसको गेट करना चाहते हो, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे बहुत आसान तरीके से अपना ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट अपनी रजिस्टर मेल आईडी पर प्राप्त कर सकते हो। फ्रेंड, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप अपने IDFC first bank account का ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट अपनी मेल आईडी पर लेना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप ये कैसे कर सकते हो। फ्रेंड, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। फ्रेंड, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि आपको ये फॉर्म कहाँ मिलेगा। भाई, आपके फॉर्म आपके बैंक ब्रांच में भी मिल जाएगा और आप चाहो तो इस पर्टिकुलर फॉर्म को अपने गूगल क्रोम ब्राउजर से भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको आपकी ब्रांच का नेम लिख देना है। क्या लिखना है मेरे दोस्त, ब्रांच का नेम लिखना है, वही ब्रांच का नेम लिखिए जो कि आपकी पासबुक में दिया गया है। ब्रांच नेम आप प्रॉपर वे में लिख दीजिए। उसके बाद आता है डेट ऑफ रिक्वेस्ट। भाई, आपको डेट उसी दिन की लिखना है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। उसके नीचे आता है क्या, अकाउंट नंबर। अकाउंट नंबर आपकी पासबुक में दिया गया होगा, आपको परेशान नहीं होना है। अकाउंट नंबर प्रॉपर वे में आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके नीचे आता है क्या, प्राइमरी होल्डर कस्टमर आईडी। मतलब ये कि भाई अगर आपके पास कस्टमर आईडी आपके बैंक ने आपको दी है तो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ सकते हो। बगल में आते हैं जस्ट क्या, प्राइमरी होल्डर नेम, वही नेम आपको यहाँ पे लिखना है जो कि आपकी पासबुक में लिखा हुआ है। बहुत से लोग यहाँ पे मिस्टेक कर देते हैं भाई, अपने घर का नाम लिख देते हैं। भाई ऐसी गलती नहीं करनी है आपको, आपकी पासबुक से ही पूरा फॉर्म भरना है। पासबुक का नाम ही आपको यहाँ पे लिखना है जिस नाम से आपका खाता खुला हुआ है, वो आपको नेम यहाँ पे प्रॉपर वे में लिख देना है। नीचे आता है क्या, फर्स्ट जॉइंट होल्डर नेम। भाई आपको फर्स्ट जॉइंट होल्डर नेम में उस पर्सन का नाम लिखना है जिसके साथ आपका खाता जुड़ा हुआ है। अगर खाता जुड़ा हुआ नहीं है, जॉइंट खाता नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड, आपको नीचे वाले तीनों पोर्शन आपको खाली छोड़ देना है। अब आते हैं भाई, ये तो थी हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो हम फिल कर दिए हैं। अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। भाई प्रॉब्लम क्या है हमारी, तो प्रॉब्लम में फ्रेंड आपको दिख रहा होगा कि यहाँ बहुत सारे प्रॉब्लम्स दिए हैं, जैसे कि आपको कॉन्टैक्ट डिटेल के लिए दिया गया है, है ना, डेट ऑफ बर्थ चेंज करने के लिए दिया गया है, एड्रेस चेंज करने के लिए दिया गया है। फिलहाल बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पे दी गई है, लेकिन हमारी प्रॉब्लम क्या है, दूसरे वाले पेज पर दी गई है। क्या दी गई है फ्रेंड, डुप्लीकेट स्टेटमेंट। मतलब है कि आप अपनी मेल आईडी पर क्या चाहते हो, स्टेटमेंट चाहते हो कि मुझे किस तारीख से किस तारीख के बीच में पूरा का पूरा जो भी मैं ट्रांजैक्शंस करता हूँ मुझे पूरे पूरे स्टेटमेंट मिलते रहें। तो यहाँ पे स्टेटमेंट रिक्वायर्ड फ्रॉम डेट, यानी आप डेट डाल दीजिए एक महीने की। जैसे मान लीजिए भाई एक महीने की डेट डाल देता हूँ मैं, जैसे आठ तारीख सातवां महीना दो हज़ार तेईस, और यहाँ पर डेट मैंने डाल दी कितनी, आठ तारीख आठवां महीना दो हज़ार तेईस। यानी इन दोनों के बीच का जितना भी ट्रांजैक्शन आप किए हो, जितने भी आपका लेन देन हुआ है आपके बैंक अकाउंट में, वो सारी की सारी डिटेल आपकी मेल आईडी पर पहुंच जाएगी। तो फ्रेंड इस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हो। अब नीचे की ओर आएंगे, यहाँ नीचे की ओर फ्रेंड आपको दिख रहा होगा क्या, कस्टमर सिग्नेचर, यहाँ पे आपको आपके सिग्नेचर कर देने हैं, वही सिग्नेचर करने हैं जो कि आपके अकाउंट में लगे हुए हों। जॉइंट होल्डर में अगर आपका खाता ज्वाइंट है तो सीधी सी बात है उसके भी सिग्नेचर ले लीजिए, अदरवाइज इसको खाली छोड़ दीजिए। नीचे आता है क्या प्राइमरी होल्डर, यहाँ पे आपको आपका नाम लिख देना है, वही नाम लिखना है जो कि आपके अकाउंट में लगा हुआ है, और यहाँ पे अब आपको आपके सिग्नेचर कर देने हैं। प्रॉपर वे में सिग्नेचर कर दीजिए फ्रेंड, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है इस फॉर्म को फिल करना, लेकिन फिर भी लोग इसमें मिस्टेक कर देते हैं। यहाँ पे आता है फॉर बैंक यूज ओनली। अब यहाँ फॉर बैंक यूज ओनली मतलब है कि ये केवल और केवल बैंक पर्पज से ये बैंक वाले ही एम्प्लॉयज़ को फिल करेंगे, तो यहाँ पे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। प्रॉपर वे में फ्रेंड आपका ये फॉर्म जो है पूरी तरीके से फिल हो चुका है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि भाई इसमें डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे। तो फ्रेंड डॉक्यूमेंट्स आप कुछ नहीं लगाना है, आपको आधार कार्ड की एक फोटोकॉपी लगा लेनी है, एक पासबुक की फोटोकॉपी लगा लेनी है, तीनों को अटैच करके आपको बैंक एम्प्लॉय को दे देना है और कहना है कि सर मेरा ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट जितना भी है मेरी मेल आईडी पर मेरे अकाउंट में जो लगी हुई है उस पर भेज दीजिए, आप ये डेट इस पर सेट कर दीजिए। तो फ्रेंड ऐसा हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.